न्यू चैप्टर न्यू टॉपिक अब मैं आपको बता रहा हूँ, वो है reconciliation of cost accounting and financial accounting. हमें सम टाइम एग्जाम में कॉस्टिंग के अंदर जो क्वेश्चन आता है वो reconciliation का क्वेश्चन आता है। पहली बात reconciliation का मतलब समझ लें, फिर इसकी यूटिलिटी समझ लें और कहाँ कहाँ reconciliation बनाई जाती है, क्यों बनाई जाती है, वो सारी बातें पहले समझ लें, फिर इस चैप्टर पे लौट के आते हैं। देखिए, जहाँ पर भी दो लोग एक ही काम को रिकॉर्ड कर रहे हैं, काम हो रहा है एक, रिकॉर्डिंग दो डिफरेंट लेवल पे हो रही है, तो बताइए पहली बात, अगर एक ही काम को दो लोग रिकॉर्ड करें तो दोनों का बैलेंस इक्वल होना चाहिए या डिफरेंट होना चाहिए? इक्वल होना चाहिए। लेकिन अगर ए बोले कि भी मेरा टोटल तो एक लाख है और बी बोले कि मेरा टोटल सवा लाख है, तो आप क्या बोलेंगे? कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ है। आप एग्जाम में क्वेश्चन कर रहे हैं, सेम क्वेश्चन है, मैथ्स का क्वेश्चन है, एक बच्चा कह रहा है मेरा जवाब कुछ आया, दूसरा बच्चा कह रहा है मेरा जवाब कुछ और आया, आप कहेंगे भी गड़बड़ है। एक ही चीज अगर दो लोग करते हैं तो दोनों का बैलेंस सेम होना चाहिए। हमने इलेवेंथ क्लास के अंदर एक बैंक reconciliation statement किया था, वो भी इसीलिए किया था, वो भी इसीलिए करना पड़ा था कि एक ही डील दो जगह रिकॉर्ड हो रहा है। आप बैंक से जो डील कर रहे हैं उसकी एंट्री बैंक भी कर रहे हैं, और आप जो बैंक से डील कर रहे हैं सेम वही सारे काम आप भी अपने पास रिकॉर्ड कर रहे हैं। बैंक उसकी डिटेल आपको पासबुक में बना के दे रहा है, आप उसकी डिटेल अपनी कैश बुक में मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन काम तो एक ही हो रहा है, दो लोग अलग अलग जगह बैठ के उसकी रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो बताइए कैश बुक का बैलेंस और पासबुक का बैलेंस इक्वल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? होना चाहिए। लेकिन आपने देखा था इलेवंथ क्लास में कई बार वो इक्वल नहीं होता। हमने कहा भाई क्यों नहीं हो रहा टैली, क्या गलती हो गई है, किसने एंट्री गलत कर दी है, मैंने गलती की है कि बैंक ने एंट्री गलत की है, या कोई एंट्री मिस हो गई है क्या? उसको जांचने के लिए, उसको वेरीफाई करने के लिए वहां पे आपने एक reconciliation बनाया। कई बार कस्टमर और क्रेडिटर उनके बीच में भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। मैंने अपने कस्टमर को सामान बेचा, उसने सामान खरीदा, हम लोग डील तो एक ही कर रहे हैं, मैं बेच रहा हूं वो खरीद रहा हूं, जितना मैं बेच रहा हूं उतना ही वो खरीद रहा है, फिर वो पैसे देने आते हैं, जितने पैसे वो देने आते हैं उतने पैसे मैं कलेक्ट करता हूं। हम दो अलग अलग लोग हैं, मेरी सेल हो रही है उसकी परचेज हो रही है, लेकिन डील सेम है, डील सेम है तो हमारा टोटल तो कम से कम टैली होना चाहिए। जितना मैं बोलता हूं सेल हुआ उतना ही उसको एक्सेप्ट करना चाहिए कि परचेज भी हुआ था। जितना मैं बोलता हूं मेरे को कैश कलेक्ट हो गया उतना उसको बोलना चाहिए कि हाँ जी मैंने कैश पेड किया था, टैली तो होना चाहिए। साइड चाहे डिफरेंट हो, मेरा डेबिट उसका क्रेडिट, लेकिन टोटल वैल्यू सेम होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। वहां पे भी reconciliation करनी पड़ती है। अगर कस्टमर बोले भी मैंने तो एक लाख रुपए देने, हम कहेंगे नहीं भी एक लाख थोड़ी देने, तुझे तो सवा लाख देने, गड़बड़ हो गई कहीं ना कहीं, reconciliation.
सेम इसी टाइप से फाइनेंशियल अकाउंटिंग और कॉस्ट अकाउंटिंग में भी आप अगर नोटिस करें तो पता चलेगा दोनों लोग काम तो एक ही कर रहे हैं, दोनों लोग परचेज की एंट्री कर रहे हैं, दोनों लोग सेल की एंट्री कर रहे हैं, दोनों लोग अपने फैक्ट्री के एक्सपेंस, ऑफिस के एक्सपेंस और सेलिंग एक्सपेंस को अपने अपने पास रिकॉर्ड कर रहे हैं, नहीं रिकॉर्ड कर रहे। फाइनेंशियल अकाउंटिंग में आप परचेज, सेल, खर्चे, इनकम सबकी एंट्री करते थे। यही काम आपने cost sheet में फिर से रिपीट करना शुरू कर दिया, परफॉर्मा चेंज कर दिया, परफॉर्मा चेंज कर दिया, स्टाइल चेंज कर दिया, लेकिन काम तो काफी हद तक वही आपने किया। तो यहां पे भी आपका जो cost sheet से जो प्रॉफिट आया वो फाइनेंशियल अकाउंटिंग के प्रॉफिट से मैच करना चाहिए। वैसे कुछ टेक्निकल रीजंस की वजह से मैच होगा ही नहीं, क्योंकि जब हम कॉस्टिंग में आते हैं तो एकदम हंड्रेड परसेंट कॉपी थोड़ी करते हैं डेटा। जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग का डेटा होता है, जो कॉस्ट अकाउंट का डेटा होता है, उसमें फर्क होता है। वहां पे डेप्रिसिएशन किसी और तरीके से निकलता है, यहाँ पे डेप्रिसिएशन किसी और तरीके से निकल सकता है। वहां पे क्लोजिंग स्टॉक, ओपनिंग स्टॉक का वैल्यूएशन किसी और तरीके से हुआ हो सकता है, हमारे पास किसी और तरीके से हुआ हो सकता है। हो सकता है हमने कुछ एक्सपेंस एस्टिमेशन बेसिस पे डाल दिए हो, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में तो कुछ एस्टिमेशन होता ही नहीं, वो तो एक्चुअल एक्सपेंसेस ही बुक करते हैं। फिर कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो cost sheet में लिखी ही नहीं जाती। डिविडेंड है आपका, आपका इनकम टैक्स है, उसके अलावा जो एबनॉर्मल इवेंट हो गए हैं, loss on sale of machine, profit on sale of machine, इन चीजों को लिखते नहीं है, इसलिए डिफरेंस तो आएगा। लेकिन इवन then हम reconciliation statement बनाते हैं यही जानने के लिए कि डिफरेंस कहां कितने का है। कुछ डिफरेंस तो रीजनेबल होंगे, कुछ डिफरेंस तो होंगे ही होंगे, लेकिन कुछ डिफरेंस ऐसे भी हो सकते हैं जो नहीं होने थे लेकिन हो गए। तो आप पूरी की पूरी statement बनाएंगे, आपको दो टाइप की एंट्री मिलेंगी। क्या अगर डिफरेंस ढूंढने की कोशिश करो, रीजनेबल डिफरेंस जो होते हैं, जो हमें एक्सपेक्टेड था होंगे वो भी, और ऐसा भी हो सकता है कुछ ऐसे डिफरेंस नजर आए जो नहीं होने थे लेकिन हो गए। ठीक है, तो हम क्या करने वाले हैं, हम यहां पर मैच कराने की कोशिश करने वाले हैं उन डिटेल्स को जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग में और कॉस्ट अकाउंटिंग में। काफी सारी डिटेल एकदम सेम होंगी, जो सेम होंगी उनका कोई भी इफेक्ट reconciliation में डालने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो reconciliation है वो क्या कर रहा है, डिफरेंसेस को एलिमिनेट कर रहा है। कहां कहां डिफरेंस आया उसको ढूंढने की कोशिश करता है। तो हमें वो सारे के सारे पॉइंट पे फोकस करना है जहां पे कॉस्टिंग में डेटा कुछ और लिखा है और फाइनेंशियल अकाउंटिंग में डेटा कुछ और लिखा है, और उसके बाद उन सारे डिफरेंसेस को एक statement में डाल देंगे जिसको क्या बोलेंगे, reconciliation statement. ये सारा का सारा प्रोसेस कैसे होता है समझाने के लिए मैं बिल्कुल सिंपल सा एक अपनी तरफ से एग्जांपल लेता हूं, कहां से डिफरेंस क्रिएट होते हैं और कैसे उनका इफेक्ट लिया जाता है। सबसे पहले तो अगर हम reconciliation statement बना रहे हैं तो आपको ये तो पता ही होगा कि फाइनेंशियल अकाउंटिंग में कितना नेट प्रॉफिट है, फाइनल रिजल्ट क्या बोलते हैं, नेट प्रॉफिट भी बोलते हैं ना फाइनल रिजल्ट, और cost sheet में कितना है। हो सकता है एग्जाम में जो क्वेश्चन आया उसमें सिर्फ आपको एक ही प्रॉफिट दिया हो, लेकिन रियलिटी में तो दोनों statement का प्रॉफिट निकल चुका होता है। कुछ क्वेश्चन आप देखेंगे उसमें पूरा कॉस्टिंग और cost sheet और पूरा का पूरा profit and loss account वो दे देगा। आपको पता होगा cost sheet में कितना प्रॉफिट है और आपको पता होगा कि फाइनल अकाउंट जिसने बनाया फाइनेंशियल अकाउंटिंग में कितना प्रॉफिट है, उसमें फर्क है। ऐसे होगा कि आपको cost sheet जो दी है उसमें जो नेट प्रॉफिट निकला है वो निकला है एक लाख, लेकिन जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग हुई है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग फाइनेंशियल अकाउंट्स जो हुए हैं उनमें जो प्रॉफिट आया है वो है एक लाख पंद्रह हजार। तो cost sheet बनाया तो प्रॉफिट कितना आया उसमें एक लाख। फाइनेंशियल अकाउंट जिसने बनाया, trading and profit and loss account जिसने बनाया, उसने प्रॉफिट कितना शो किया हुआ है एक लाख पंद्रह हजार। तो आपके पास इसको सॉल्व करने के दो वे हो सकते हैं। नंबर वन, आप cost sheet के प्रॉफिट को अपना स्टार्टिंग पॉइंट बना लो, और अगर आपने cost sheet के प्रॉफिट को स्टार्टिंग पॉइंट बनाया तो आपका आंसर कहाँ आना चाहिए? आपका आंसर फाइनेंशियल अकाउंटिंग के प्रॉफिट के ऊपर आना चाहिए, क्योंकि आप जब मैच कर लोगे अपने एंट्रीज को इससे मैच अगर करा दोगे तो जब आपकी सारी एंट्री मैच हो जाएगी तो प्रॉफिट भी मैच हो जाएगा। तो आपने शुरुआत की है एक लाख की, यहाँ पे है एक लाख पंद्रह हजार, मिसमैच है, लेकिन आप डिफरेंसेस को बुक कर लो, अगर जहां जहां डिफरेंस आया, जहां प्रॉफिट बढ़ाया है बढ़ा दो, जहां प्रॉफिट घटाया है घटा दो, तो आपका प्रॉफिट अल्टीमेटली इसके बराबर नहीं हो जाएगा। तो एक तरीका तो यह कि आप अपने cost sheet में जो प्रॉफिट है उससे स्टार्ट करें और आंसर किस पे खत्म करें, फाइनेंशियल अकाउंटिंग के नेट प्रॉफिट पे। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप कहें जी फाइनेंशियल अकाउंटिंग का प्रॉफिट है तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग के प्रॉफिट से नहीं स्टार्ट कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग के प्रॉफिट को स्टार्टिंग में लिखें, लेकिन आप फिर मैच करने की जब कोशिश है तो इसको किससे मैच किया जाएगा, फिर इसको इससे मैच किया जाएगा, जब आंसर आपका आएगा तो एक लाख पे आएगा। तो आपके पास दो तरीके हो सकते हैं, स्टार्ट आप cost sheet से प्रॉफिट से कर सकते हैं तो समझ लेना जवाब आपका फाइनेंशियल अकाउंटिंग का प्रॉफिट आएगा। अगर आप फाइनेंशियल अकाउंटिंग के प्रॉफिट से स्टार्ट करते हैं तो आपका जवाब कॉस्ट अकाउंटिंग के प्रॉफिट पे आएगा। ठीक है, अभी क्योंकि हम कॉस्टिंग के अंदर ये चैप्टर कर रहे हैं तो मेरा स्टार्टिंग पॉइंट मैं क्या लेकर चल रहा हूँ, cost sheet का प्रॉफिट। तो एक reconciliation statement जो होती है उसमें डिफरेंसेस जहां जहां से आए हैं, बस ध्यान रखना reconciliation statement का मतलब कौन कौन से ट्रांजैक्शन थे जिन्होंने डिफरेंस क्रिएट किया, उन सभी ट्रांजैक्शन को इस statement में लिखेंगे, जिसे क्या बोल रहे हैं हम, reconciliation statement. यहाँ पे हमारे पर्टिकुलर्स रहेंगे और फिर कुछ ट्रांजैक्शन ऐसे होंगे जो हमारे प्रॉफिट को बढ़ा गए हैं और कुछ प्रॉफिट कुछ ट्रांजैक्शन ऐसे होंगे जो हमारे प्रॉफिट को घटा रहे होंगे। फिलहाल मैं स्टार्टिंग पॉइंट ले लेता हूं। इसमें क्या लिया मैंने starting point, profit as per cost sheet एक लाख। तो मैं कहूंगा जी मैंने स्टार्ट कर दिया क्वेश्चन और profit as per cost sheet मैंने यहाँ पे लिख दिया है जो कि है वन लाख रुपीस। इसके साथ ही मुझे आंसर भी कंफर्म हो चुका है कि मेरा आंसर जो आएगा वो एक लाख पंद्रह हजार। जब ये statement एंड होगी तो यहाँ पे नेट प्रॉफिट एक लाख पंद्रह हजार होना चाहिए। अब मैंने एक एक एंट्री अपनी cost sheet से और financial account, trading and P and account से मैच करना शुरू किया। सबसे पहले उसमें आया मटेरियल। मैंने कहा देखते हैं जी मटेरियल cost sheet में कितना है। मटेरियल cost sheet में देखा तो पच्चीस हजार रुपये का था। हमने फौरन P and L account, trading account उठाया, उसमें देखा कि उसमें मटेरियल कितना है, उसमें भी पच्चीस हजार का ही लिखा था।
बताइए क्या इस एंट्री ने किसी किस्म का डिफरेंस क्रिएट किया होगा? नहीं। जब दोनों लोग सेम एंट्री रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आपको reconciliation के अंदर कुछ डालने की जरूरत नहीं है। reconciliation सिर्फ उन ट्रांजैक्शन का किया जाता है जिन्होंने डिफरेंस क्रिएट किया। तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे मटेरियल से कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ, मटेरियल को इग्नोर कर दो। फिर आपने cost sheet में अगली एंट्री ढूंढी तो उसमें नजर आई वेजेस। यहां पे वेजेस आपने तीस हजार रुपए की लिखी थी। आपने फौरन फाइनल अकाउंट खोला, वहां पे देखा कि वेजेस की एंट्री है क्या, वहां पे भी एंट्री थी और कितने की एंट्री थी? तीस हजार की एंट्री थी। क्या वेजेस ने कोई डिफरेंस क्रिएट किया होगा? बिल्कुल नहीं। आप कहोगे इसको भी इग्नोर कर दो, इससे कोई डिफरेंस क्रिएट नहीं हुआ। फिर उसके बाद आपने चेक किया तो वहां पे एक फैक्ट्री का ओवरहेड्स था cost sheet के अंदर। जो फैक्ट्री का ओवरहेड्स था आपने लिखा था यहाँ पे बारह हजार, वहां पे चेक किया तो वहां पे वो ओवरहेड कितना नजर आया? पंद्रह हजार। cost sheet के अंदर बारह हजार पे फैक्ट्री का खर्चा दिखाया गया, लेकिन वही एंट्री जब हमने फाइनल अकाउंट ढूंढा तो कितने की नजर आई? पंद्रह हजार। क्या इस एंट्री ने प्रॉफिट पे कुछ असर डाला होगा? प्रॉफिट में डिफरेंस क्रिएट कराया होगा? हाँ कराया होगा। कितने का डिफरेंस इस एंट्री से क्रिएट होगा? तीन हजार रुपए का। ये जो तीन हजार रुपए का है, ये डिफरेंस इन दोनों एंट्री के मैच करने से मुझे पता चल गया कि भैया इसमें तीन हजार रुपए की गड़बड़ की होगी इस एंट्री ने, की होगी। अब इसके सिर्फ दो ही पार्ट हो सकते हैं, या तो इस एंट्री ने मेरी बुक में प्रॉफिट को ऊपर कर दिया होगा या तो नीचे कर दिया, और तो कोई चॉइस हो ही नहीं सकती। इस एंट्री से आपका तीन हजार का प्रॉफिट में फर्क पड़ा होगा, या तो प्रॉफिट ज्यादा हो गया या तो प्रॉफिट कम हो गया। मैं आपको एक सिंपल तरीका बताता हूं कि कैसे ये डिसीजन करेंगे कि हमें इसे ऐड करना है या लेस करना है। आप ध्यान रखना अपने आंसर को किससे टैली कराना चाहते हो, किससे टैली कराना चाहते हो। आपने cost sheet से शुरुआत किया, अपने आप से अपने आप को टैली कराना चाहते हो, किससे टैली करना चाहते हो आप? आप चाहते हो कि आपका रिजल्ट वो आए जो कि यहां पे है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग वाला प्रॉफिट आपके पास आ जाए, ये चाहते हो ना आप। शुरुआत हमने cost sheet के प्रॉफिट से कर ली, लेकिन चाहते हैं कि आंसर में क्या मिले हमें, वो वाला प्रॉफिट जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग का प्रॉफिट है वो मिले। तो अगर आप दूसरे का प्रॉफिट अपने पास लाना चाहते हो तो हर वो एंट्री जो भी दूसरे के ऊपर जैसा इफेक्ट ले रही है वैसी एंट्री अपने पास करते चलो। अगर इस तीन हजार पे नहीं, ये जो हमारा टारगेट है, मैं पहले ही लिख देता हूं कि हमारा टारगेट क्या होने वाला है, ये है ना हमारा टारगेट। अगर इस टारगेट को बड़ा कर दिया, मतलब प्रॉफिट को बढ़ा दिया, तो आप भी अपनी फिगर को बढ़ा दो। और अगर इस एंट्री ने तुम्हारे टारगेट के प्रॉफिट को, टारगेट का तो प्रॉफिट ही ना, उसको अगर कम कर दे तो तुम भी अपना प्रॉफिट कम कर दो। तो मुझे ये देखना है कि ये जो तीन हजार पे, पहले तो ये देखना है कि ये इनकम हुई है या एक्सपेंस हुआ है। फैक्ट्री ओवरहेड्स इनकम होती है, एक्सपेंस होता है, एक्सपेंस होता है। और जिसको हम देख रहे हैं, जहां पे हम आना चाहते हैं, वहां पे ये तीन हजार पे ज्यादा खर्च हुए, हमारे कंपैरिजन में हमारे पास कौन सा कौन से डेटा है हमारे पास, कॉस्ट कॉस्ट डेटा से हमने शुरुआत की है। हमने अपनी बुक्स में कितना शो किया है, बारह हजार। हमने जो प्रॉफिट निकाला है बारह हजार का एक्सपेंस दिखाया तो निकला था, लेकिन जिससे हम टैली कर रहे हैं उसने ये खर्चा कितना दिखाया है, पंद्रह हजार। तो उसने हमारे कंपैरिजन में खर्चा कम दिखाया कि ज्यादा दिखाया है, ज्यादा। और बताओ दो दोस्तों, एक कम खर्च करता है एक ज्यादा खर्च करता है, तो जब ज्यादा खर्च करेगा उसके बाद बैलेंस ऑफ the profit कम होगा कि ज्यादा होगा, कम होगा। जो खर्चा ज्यादा करेगा उसका प्रॉफिट उतना ही कम आएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि जो तीन हजार पे हैं उसने मेरे इस टारगेट में तीन हजार रुपये का प्रॉफिट कम कर दिया होगा, नहीं कर दिया होगा। खर्चा ज्यादा करूंगा तो प्रॉफिट तो नीचे जाएगा ही जाएगा। तो इसलिए क्योंकि मैं उसके जैसा होना चाहता हूं, मैंने क्या करना है, तीन हजार रुपये यहां पे लिख देने माइनस में कि भैया प्रॉफिट उसका कम हो गया तो मैं उसके जैसा होना चाहता हूं, मैं भी अपना प्रॉफिट क्या कर देता हूं, कम कर देता हूं। क्या बोलेंगे, क्या किया ये ये हमने फैक्ट्री ओवरहेड्स। अच्छा एक बात और बता दूं लैंग्वेज के हिसाब से, फाइनेंशियल अकाउंटिंग में अंदाजे से खर्चे लिखे जाते हैं क्या, कि काम क्या नहीं अंदाजे से डाल दो भैया फैक्ट्री ओवरहेड अंदाजे से डाल दो भैया, वेजेस अंदाजे से डाल दो भैया, रेंट अंदाजे से, अंदाजे से डाले जाते हैं फाइनेंशियल अकाउंटिंग में। फाइनेंशियल अकाउंटिंग में हमेशा एक्चुअल डेटा डाला जाता है। जो एक्चुअल रेंट है वो डाला जाएगा, जो एक्चुअल सैलरी है वो डाली जाएगी, जो एक्चुअल एक्सपेंस है वो डाले जाएंगे। लेकिन जो फाइनेंशियल सॉरी cost accounting होती है उसमें उसमें कई बार तो हम काम करने से पहले cost sheet बनाते हैं, काम बाद में करेंगे, पहले कॉस्ट का डेटा तैयार करते हैं। अंदाजे से भी बनती है फिगर, अंदाजे भी लगाए जाते हैं cost sheet में, नहीं लगाए जाते। तो इसका मतलब ये है आपका अंदाजा। आपका अंदाजा था बारह हजार रुपये का खर्चा होगा, एक्चुअल खर्चा कितना हुआ पंद्रह। तो आप अपने खर्चे को क्या बोलते हैं, जो आपने एस्टिमेट किए, और वो है एक्चुअल, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो हमने अपनी बुक में फैक्ट्री ओवरहेड को अंडर एस्टिमेट किया कि ओवर एस्टिमेट किया? अंडर एस्टिमेट कर लिया हमने। खर्चा तो था ज्यादा, हमने अपने पास कम लिखा, तो क्या लिखेंगे इसे, लेस लिखेंगे, और क्या लिखेंगे, फैक्ट्री ओवरहेड्स अंडर रिकवर्ड। हमने इसको अंडर रिकवर्ड कर दिया, जिसकी वजह से एंट्री करनी पड़ेगी, ठीक है। बात समझ में आ गई है। अच्छा अगली एंट्री करते हैं। मैंने फिर आगे चेक किया जी ऑफिस ओवरहेड्स भी हैं। ऑफिस ओवरहेड मैंने लिखे थे बीस हजार, वहां पे ढूंढा तो मिली एंट्री, लेकिन कितने की मिली, अट्ठारह हजार। पहले बताइए इस एंट्री ने डिफरेंस क्रिएट किया होगा या नहीं किया होगा? बिल्कुल किया होगा। कितने का डिफरेंस क्रिएट किया होगा? दो हजार रुपए का डिफरेंस इसके बीच में, तो दो हजार रुपए का डिफरेंस क्रिएट होगा। अभी मुझे नहीं पता कि प्लस होगा या माइनस होगा, लेकिन दो हजार रुपए की एंट्री आएगी, या तो प्लस में आएगी या तो माइनस। तो मैं सबसे पहले कोई भी डिफरेंस जो क्रिएट होगा उसका असर किस पे डालूंगा, अपने टारगेट पे चेक करूंगा कि इसने इस एंट्री का बैलेंस मतलब प्रॉफिट को बढ़ाया कि घटाया। तो उसके लिए देखते हैं किस टाइप की एंट्री है। तो ऑफिस ओवरहेड्स है, खर्चा है, हमने अपने पास बीस हजार रुपए का खर्चा लिखा, लेकिन जिससे हम टैली करने चाहते हैं उसने इसी खर्चे को बीस की बजाय कितना लिखा, अठारह हजार। तो हम जिससे टैली करना चाहते हैं उसका खर्चा कम हुआ है कि ज्यादा हुआ है, दो हजार पे। दो दोस्तों जिससे तुम टैली कर रहे हो उसका खर्चा कम हुआ हो तो बताइए उसका प्रॉफिट कम होगा या ज्यादा होगा? ज्यादा होगा। ध्यान रखना, ये अच्छी तरह से समझ लेना कि एंट्री के ऊपर क्या असर पड़ा है, ऐसे सीधा मत दिखना, बल्कि उस एंट्री की जो इंपैक्ट यहाँ पे पड़ा हुआ है उसको देखना। तो दो हज़ार पे खर्चा जिसने कम किया होगा उसका प्रॉफिट दो हज़ार ज़्यादा आया होगा, और प्रॉफिट ज़्यादा आ गया तो मेरे को पता चल गया कि भाई ये क्या करने वाले हैं, प्लस करने वाले हैं। टू थाउजेंड प्लस कर देंगे, क्या बोलेंगे, ऐड कर रहे हैं। क्या ऐड कर रहे हैं हम अपना ऑफिस ओवरहेड्स। अब क्या क्या लिया हमने, ओवर रिकवर्ड, हमने इसे ज़्यादा रिकवर्ड कर दिया, ठीक है। अच्छा आगे उसके बाद नेक्स्ट, इसके बाद इसमें अगर देखें तो मैं एक इसमें एंट्री और डालता हूँ, इनकम की डाल देता हूँ। मैं कहता हूँ एक डिविडेंड रिसीव्ड था, ठीक है, और डिविडेंड रिसीव्ड जो था वो यहाँ पर हमने cost sheet में कितना दिखाया होता है, cost sheet में डालते नहीं है। यहाँ पे एक एंट्री आई हुई है पाँच हज़ार रुपये की, cost sheet में आते ही है, लेकिन फाइनेंशियल अकाउंटिंग में तो कोई भी प्रॉफिट आ ही जाता है। अच्छा बताइए इस एंट्री ने डिफरेंस क्रिएट किया होगा या नहीं किया होगा? बिल्कुल क्या होगा, कितने का, पाँच हज़ार रुपये का डिफरेंस क्रिएट हुआ होगा। अब या तो पाँच हज़ार प्लस होगा या तो पाँच हज़ार माइनस होगा, हम देखते हैं क्या होगा। नहीं, ये डिविडेंड है, इनकम नेचर है, हमारी इनकम है जीरो, लेकिन जिससे हम टैली कर रहे हैं उसने अपनी इनकम में फाइव थाउजेंड रुपीज़ दिखाया, दिखाया नहीं दिखाया? तो अगर ये अपनी इनकम में फाइव थाउजेंड दिखाते हैं तो उसका इस फाइनेंशियल जो अकाउंट के प्रॉफिट है उस पर क्या असर पड़ा होगा, उसका प्रॉफिट बढ़ गया होगा या ज़्यादा हो गया होगा? बढ़ गया होगा डेफिनेटली। अगर प्रॉफिट बढ़ गया तो हम इसे अपने पास क्या करने वाले हैं, प्लस करने वाले हैं। प्लस में लिखेंगे, ऐड करने वाले हैं dividend income not recorded in cost sheet. भाई हमने लिखी नहीं, डिविडेंड से इनकम हुई हमने लिखी नहीं, ठीक है। एक और एंट्री ले लेता हूं मैं, से क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन जब कर रहे थे तो पता चला कि दोनों एंट्री में डिफरेंस आ गया। हमने अपने पास जो क्लोजिंग स्टॉक दिखाया था वो बारह हज़ार का दिखाया था, यहाँ पे चेक किया तो क्लोजिंग स्टॉक जो है वो ग्यारह हज़ार का था। बताइए इसके अंदर से कोई एंट्री reconciliation statement में जाएगी या नहीं जाएगी? बिल्कुल जाएगी। और कितने की जाएगी? हजार रुपए की एंट्री आने वाली है, क्योंकि बीच में डिफरेंस हजार रुपए का। अब या तो ये प्लस होगा या तो ये माइनस होगा, बस ये हमें डिसाइड करना है कि प्लस करना है या माइनस करना है। तो हमें सबसे पहले देखना है ये क्लोजिंग स्टॉक क्या इंपैक्ट डालता है प्रॉफिट। क्लोजिंग स्टॉक आप फाइनल अकाउंट बना चुके हैं, cost sheet बना चुके हैं, कॉस्ट को बढ़ाता है या कॉस्ट को घटाता है?
क्लोजिंग स्टॉक आप ऐड कर रहे होते हैं या लेस कर रहे होते हैं cost sheet में? लेस कर रहे हैं। लेस करने का मतलब कॉस्ट को कम कर रहा है। और यही चीज ट्रेडिंग अकाउंट में क्रेडिट साइड में, इनकम साइड में दिखाई जाती है, सेल्स के साथ नीचे क्लोजिंग स्टॉक लिखते हैं। तो मतलब क्लोजिंग स्टॉक का असर जो इंपैक्ट होता है वो प्रॉफिट बढ़ाने वाला होता है। जितना क्लोजिंग स्टॉक दिखाओगे उतना प्रॉफिट बढ़ा के दिखा दिया जाएगा, क्योंकि कॉस्ट कम करता है इधर उधर वो इनकम को बढ़ाता है, सेल्स के साथ जाके बैठ जाता है, सेल्स तो इनकम वाली साइड में आता है। तो इसके लिए ये इनकम नेचर हुई। आपने अपनी इनकम में कितना दिखाया? बारह हजार, लेकिन जिससे तुम टैली कर रहे हो उसने अपनी इनकम में बारह की बजाय कितना दिखाया? ग्यारह हजार। तो बताइए अगर वो अपनी इनकम में एक हजार पे कम दिखाता तो फाइनल नेट प्रॉफिट पे भी उसका एक हजार का फर्क नहीं पड़ेगा? प्रॉफिट कम आएगा या ज्यादा आएगा? कम आएगा। इसका मतलब मुझे भी क्या करना पड़ेगा? माइनस करना पड़ेगा। जिससे मैं टैली कर रहा हूं हर एंट्री का असर उसके प्रॉफिट पे जो पड़ रहा है उसको मैं यहां पे रिकॉर्ड कर लूंगा। तो मुझे क्या करना पड़ेगा? वन थाउजेंड लेस करना पड़ेगा। क्या लिखेंगे? लेस कर रहे हैं closing stock over valued in cost sheet. ठीक है, क्लियर है, बस में आ गई है। अच्छा, एक और एंट्री डाल देता हूं जिसमें cost sheet में एंट्री हुई हो और फाइनेंशियल अकाउंटिंग में एंट्री ना हुई हो। कई बार कुछ ऐसी एंट्री हो सकती है जो हम अपनी cost sheet में बुक कर लेते हैं, लाइक कोई अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है या अपने हमने अपने फैक्ट्री का खुद का रेंट ही डाल दिया। वैसे हमारी फैक्ट्री अपनी है, लेकिन कई बार cost sheet के अंदर अपॉर्चुनिटी कॉस्ट कंसेप्ट के अंदर कई बार हम अपने खुद के ओन एक्सपेंस है उनको भी बुक कर लेते हैं, जो हमारी चीज़ें अपनी है उनका भी खर्चा डाल देते हैं। ठीक है, तो एक इसके अंदर हमने नोशनल एक्सपेंस डाल दिया, मतलब किया नहीं था लेकिन शो किया। यहाँ पे हमने चार हज़ार का एक खर्चा बुक किया, लेकिन फाइनेंशियल अकाउंटिंग की खास बात है वो जो एक्चुअल खर्चे होते हैं उन्हीं को लिखता है। अगर आपने अज्यूम कर रखा है कोई खर्चा तो उसे रिकॉर्ड नहीं करते। अब यहाँ पे हमने एक एक्सपेंस डाला है नोशनल एक्सपेंस चार हज़ार रुपये का, जबकि वहां पर वो लिखा ही नहीं है। तो बताइए डिफरेंस आएगा या नहीं आएगा? कितने का? फोर थाउजेंड का डिफरेंस होगा। और मुझे अब ये देखना है कि जो फोर थाउजेंड का डिफरेंस है वो प्लस होगा या माइनस होगा। तो मैं देखूंगा भैया ये जो है क्या चीज़ है, ये तो खर्चा है, हमने लिखा है खर्चा, जिससे टैली कर रहे हैं उसने खर्चा नहीं लिखा, उसने खर्चा बचा लिया। अब बताओ कोई अगर खर्चा बचा ले, खर्चा ना लिखे तो प्रॉफिट पे क्या असर पड़ेगा? बढ़ जाएगा प्रॉफिट, तो खर्चा ही तुम नहीं डालोगे तो प्रॉफिट तो बढ़ेगा बढ़ेगा। तो अगर ये बढ़ेगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा? प्लस करना पड़ेगा। यहां पे लिखेंगे फोर थाउजेंड और ऐड कर लेंगे notional expenses in cost sheet. अब आप इसको टोटल करेंगे। अब क्योंकि मैंने डेटा अपनी मर्जी से आए ले लिया और मैंने इसको रियल में वेरीफाई नहीं किया, इसलिए अब आंसर में तो ऑब्वियसली मैं एक लाख पंद्रह हज़ार क्या पता ना आए, लेकिन अगर आप सारा का सारा डेटा एक्यूरेट करते तो क्या होता, आप इसका टोटल करते फिर उसमें से माइनस को सब्ट्रैक्ट कर देते। अगर फिलहाल मैं इसके अंदर टोटल करूं तो ये फिगर कितनी हो जाएगी मेरे पास, ये मेरे पास फिगर होने वाली है एक लाख ग्यारह हज़ार, ठीक है ना, ये फिगर हो जाएगी एक लाख ग्यारह हज़ार। और यहाँ पर भी एक लाख ग्यारह हज़ार लाना हो, मैं अब यहाँ पे आंसर चेक कर चेंज कर देता हूँ। हमारा जो यहाँ पे आंसर होना चाहिए वो होना चाहिए एक लाख आठ हज़ार।
अगर रियलिटी में मैं क्वेश्चन शुरू से क्रिएट करता तो मैं कहता कि फाइनल अकाउंट वाले कितना प्रॉफिट बता रहे हैं, एक लाख आठ हज़ार, जबकि मेरी cost sheet में कितना प्रॉफिट आ रहा है, एक लाख। तो मैं इसमें चेक करता, बल्कि एक लाख आठ हज़ार नहीं, एक लाख सात हज़ार हो गई, चार हज़ार की एंट्री यहाँ पे, तो यहाँ पे कितना बचेगा, एक लाख सात हज़ार। अगर रियल क्वेश्चन होता तो इस तरह से होता और आपको टैली हो जाता। क्या बोलते इसे, क्या आ गया भाई, हम बोलते net profit as per financial accounts. सबको समझ आ गया जो कंसेप्ट है इसका। आपको डेटा चाहिए, फाइनल अकाउंट वाले क्या कर रहे हैं, cost sheet वाले क्या कर रहे हैं। आप किसी से भी शुरुआत कर सकते हैं, जरूरी नहीं कि आप cost sheet से शुरुआत करें, जरूरी नहीं आप फाइनेंशियल से स्टार्ट करें, जो प्रॉफिट मिल जाता है उससे शुरू कर सकते हैं। और आपको बस क्या ढूंढना है, डिफरेंस कहाँ कहाँ हुआ। कुछ एक एंट्री ऐसी होंगी जिनमें डिफरेंस नहीं होगा, जिनमें डिफरेंस नहीं है उनको अनदेखा कर दो, जिनमें डिफरेंस है वो उनको मार्क कर लो कितने का डिफरेंस है, और बस जो डिफरेंस है प्लस या माइनस में से कुछ होगा। डिसीजन कभी भी यहां से फौरन लेना कि यहां से ले लेना, आपने जो भी ट्रांजैक्शन है उसकी नेचर को आइडेंटिफाई करते हुए टारगेट के ऊपर क्या इंपैक्ट डाला उसके वहां पे बुक करना है। अगर मैं यहां से शुरू करता तो मेरा टारगेट ये हो जाता, तो मुझे यहां पे क्या असर पड़ रहा है, ये प्रॉफिट बढ़ रहा है या घट रहा है, उसके बेसिस पे प्लस या माइनस करना पड़ता। ठीक है, कंप्लीट है ये बेसिक आपका। प्रैक्टिकल क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में करेंगे इसके, ठीक है। बस मैं आपको ओवरव्यू दे दिया, आपको नोट करने तो कर सकते हो ये, ठीक है, अदरवाइज नेक्स्ट क्लास में आगे कंटिन्यू होगा।